हेलो दोस्तो यू एससके अनिमल्स चैनल में आपका स्वागत है दोस्तो आज हम इस वीडियो में जानेंगे सफैद शेर के बारे में तो दोस्तो जान लेते हैं सफैद शेर का वेग्यानिक नाम पैंथरा लियो है यह महासारी इस्तनपाई जानवर है इसका ओस्तन वजन लगबग 150 किलोग्राम से 500 किलोग्राम तक हो जाता है सफैद शेर ज्यादतर भेंस, हीरन, लेलगाई, जेबरा, वेल्डवीश को खाते हैं और यह एकसर समों के साथ ही शिकार करना पसंद करते हैं सफैज शेर ज्यादा तर शाम के समय वेरात में ही शिकार करते हैं सफैज शेर अराम करने और सोने में लगबग 18 धंटे बिताते हैं सफैज शेर ज्यादा तर अपने शिकार को जहां मारता है वहीं उसे खाता है यह शिकार को मार कर अपने साथ नहीं ले जाता क्योंकि सफैज शेर सिर्फ ताजा मां से खाना पसंद करता है सफैज शेर के गरजन बहुत तेज होती है इसकी गरजने की आवास को लगबग 10 किलोमेटर से भी सुना जा सकता है सफैज शेरों के 30 बड़े आकार कैनाईन दाथ होते हैं ये शिकार को मानने और मास को काटने में मदद करते हैं सफैज शेर ज्यादा तर शिकार को घात लगा कर करता है सफैज शेर जिस छेतर में रहते हैं उस छेतर की सिमाओ को पूरी तरह से संभालते है सफैस शेर जियादतर अफरीका में पाए जाते हैं इसलिए इन्हें अफरीकन शेर कहा जाता है सफैस शेर का इकलोता शिकारी सिर्फ इनसान है सफैस शेर की गर्दन के बाल जितने गहरे होते हैं वह उतना ही बड़ा होता है मादा सफैज शेर नी इनी नर सफैज शेरों के साथ सम्मन्द बनाना पसंद करती है जिनके गर्दन के बाल लंबे और गहरे होते हैं सफैज शेर की छलांग कमाल की होती है यह लगबग 38 विट दूर तक छलांग लगा सकता है सफैज शेर की हड़ियों का इस्तिमाल एसिया में परमपारे की दवाईयां बनाने में किया जाता है इसलिए ज्यादतर शिकारी पैसे कमाने की लालच में इनका शिकार करते हैं शेर की देखने की शमता अधिक होती है यह अंधेरे में भी इनसानों से आठ गुना ज्यादा अच्छे तरह से देख सकता है सफैज शेरों को अभी भी अफरीकन शेर ही कहते हैं कुछ मानने अताओं के अनुसार सफैज शेरों को इश्वर का दूत भी माना जाता है जो सुख संब्रदिल आता है सफैज नर शेर एक दिन में लगबग पचास बार मिलन करते हैं ताकि यह यह सुनश्चित कर सकें कि शेरनी गर्वती हो जाए इनका हर मिलन केवल 25-30 सेकंड का ही होता है सफैज शेरनी का गर्वकल लगबग चार महिने का होता है शेरनी हर दो सालों में एक से चार शावकों को जन्म देती है सफैज शेर का ओस्तन जीवन का लगबग 17 साल होता है